जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है अध्यायनो राजविद्या राजगुहययोग स्लोक सत्र पिताहमस्य जगतो माता धाता पितामहाः वेद्यम पवित्रम वोंकारह रुक्सामा यजुरेवचा गीताचार्य श्रीक्रिष्न परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को राजविद्या राजगुहययोग की सिक्षा दे रहे हैं परमात्मा कह रहे हैं हे अर्जुन मैं तुम्हें कुछ और रूप बताता हूँ जिनके द्वारा महात्मा मेरी पूजा करते हैं हे अर्जुन मैं इस ब्रह्मान का पिता हूँ, मैं इस ब्रह्मान की माता हूँ, मैं इस ब्रह्मान का संग्रक्षक हूँ, मैं इस ब्रह्मान का पिता मा हूँ, मैं इस ब्रह्मान में मौजूद सभी कुलों का मूल भी हूँ, मैं ही हूँ सारी दुनिया को पावन बनाने वाला इतना ही नहीं है अर्जन इस संसार में मौजूद सभी पवित्र चीजों में मैं मौजूद हूँ अर्जन मैं वेदो का लक्षे हूँ मैं ही सभी वेदो के माध्यम से महसूस किये जाने वाला एक मात्र व्यक्ति हूँ मैं इस दुनिया में हर जिवित प्राणी के ज्ञान का लक्षे हूँ मैं प्रणव हूँ जिसे ओम कहा जाता है जो वेदों के पवित्र बीच के समान है मैं रिगवेद, सामवेद और यजुरवेद हूँ हे अरजन इस तरह मैं कई तरीकों से फैला हुआ हूँ और महात्मा कई तरीकों से मेरी पूजा करते है इसी तरह श्रीकृष्ण परमात्मा स्पस्ट रूप से बता रहे हैं कि महात्मा किस तरह उनकी तिव्य महिमा की पूजा करते है श्रीकृष्ण परमात्मा के शब्दों को याद करते हुए जब भी हम अपनी माँ को देखें जब भी हम अपने पिता को देखें हमें श्री कृष्ण परमात्मा या श्रीमन नारायन का चिंतन करना चाहिए जब भी हम अपने दादा जी और पर दादाओं को याद करते हैं तो हमें श्री कृष्ण परमात्मा या श्रीमन नारायन के बारे में सोचना चाहिए आईए हम सदेव या ज्यान रखें कि जिसे हम अपना रक्षक समझते हैं जिसे हम सोचते हैं कि वह हमारी रक्षा कर रहा है वह वास्तम में श्रीक्रिश्न परमात्मा या श्रीमन नारायन के संग रक्षण में है केवल सांसारिक चीज़ों को जानना नहीं है बलकि वास्तव में श्रीमन नारायन को जानना है हमारे ग्यान का लक्ष श्रीमन नारायन की महीमा को जानना है श्रीक्रिष्ण में अटूट विश्वास के साथ परमात्मा या श्रीमन नारायन के प्रती एक निष्ट भक्ति के साथ आए हम ओम के जाब के साथ लगातार श्रीक्रिष्ण परमात्मा या श्रीमन नारायन के बारे में सोचें और श्रीक्रिष्ण पर्मात्मा या श्रीमन नारायन के प्रती समर्पन करते हुए उनके शब्दों को श्लोक रूप में दोहराएं ठीक जैसे वे हैं पिता हमस्य जगतो माता धाता पिता महाः वेद्यम पवित्रमोंकाराह रुक्सामय जुरेवचा श्रीमन नारायना करिश्ये वचनम्तवा श्रीमत भगवत गीता का संपून सार श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में 8 कार्य करने के लिए दिया गया है श्रीकृष्ण कहते हैं मुझे वे लोग पसंद है जो इन 8 बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूँगा श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिश्ये वचनम्तवा जिसका अर्थ है कृष्ण मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीकृष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की है आए परमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ कर्मों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो परमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूंगा कि यह आठ प्रत्याएं हमें करनी चाहिए कृपया आप सभी इने अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्रीकृष्ण को अपना वचन देते हुए आए हम सभी श्रीकृष्ण के सुन्दर चेहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद का अनुभव करें ये है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूँगा और आपके बारे में सोचूँगा हमारा दूसरा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने सला दी मैं हमेशा आपका भक्त रहूँगा हमारा तीसरा वचन हे श्रीमन नारायन मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूँगा हमारा चौथा वचन हे श्रीमन नारायन, जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूँगा और आपको नमस्कार करूँगा हमारा पांच हुआ वचन हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके शब्द करने को कहा था श्रीमन नारायन, मैं केवल आपके प्रती समरपन करता हूँ हमारा छटा वचन हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके सब्द मा सुचह, याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने हमारे लिए श्रीमत भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा की है और आशिरवात दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारी मानवता को गीता प्रतान की मैं गीता में आपके दिव्य सब्दों को उन भक्तों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अपरिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये है प्रति दिन स्रीमन नारायन को यह वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पूजा है आईए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार काले करूँगा सर्वं स्रीक्रिष्नार्पननस्तू जैस्रीमन नारायन पिताह मस्य जगतो माता धाता पिता महाहां वेध्यम पवित्रम वोंकारह रुक्सामा यजुरेवचा पिताह मस्य जगतो माता धाता पिता महाहां वेध्यम पवित्रम वोंकारह रुक्सामा यजुरेवचा जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोद। हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए आए प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायन स्त्रम का पाठ करें नारायन स्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायन स्त्रम वेबसाइट पर जाएं जो की है www.narayanastram.org और रिजिस्ट्रेशन में अपना नाम और इमेल प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान की गई इमेल पर आपको नारायन स्त्रम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्ट्रु नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायन स्त्रम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भक्तों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायन स्त्रम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला श्री विश्णु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनिय और असाधारण परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्त्रम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन